तो चलिए आज मैं आप लोग को ना आधा कप पोहा से एक मज़ेदार सी पकौड़े की रेसिपी बना के दिखाऊंगी, जो ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से जालीदार बन के तैयार होता है। तो आइए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। वीडियो पसंद आए ना तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो उसके लिए एक बॉल में हम आधा कप ले लेंगे पोहा, जिसको हम लोग अपने लैंग्वेज में chiwda बोलते हैं। तो आप जो है ना फ्रेंड यहाँ पर कोई भी पोहा का इस्तेमाल कर सकते हो, मोटा हो या फिर पतला। अब हम इसे साफ पानी में चार से पाँच बार अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेंगे, या फिर इसे हमें तब तक धोना है जब तक पोहा में जो स्टार्च या फिर डस्ट वगैरह है ना वो जैसे पूरी तरह से साफ ना हो जाए। तो देख सकते हो फ्रेंड पानी में कितना सारा गंदगी हो गया है। तो चलिए अब हम इसे साफ पानी में अच्छे से धो लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड, पोहा को जो है ना हमने चार पानी में रगड़ रगड़ के अच्छे से धो लिए हैं। इसके बाद इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाले हैं। तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है फ्रेंड, उतना पानी डालना है जितना कि पोहा जो है अच्छे से डूब जाए। इसके बाद इसे हम ढक के आधा घंटा के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो पोहा को ढके हुए हमें आधा घंटा हो गया है और देख सकते हो आप लोग पोहा जो है ना अच्छे से फूल के सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए, तो बिल्कुल आपको पोहा को इसी तरह से फुला लेना है। तो अब हम इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना उसे हटा देंगे। ये देखिए इस पानी को, तो पानी को हमने हटा के पोहा को एक मिक्सी के जार में डाल दिए हैं। अब हम इसमें उसी कप के माप में एक कप डालेंगे गेहूं के आटा। आप गेहूं के आटा के जगह मैदा भी डाल सकते हो। अब हम उसी कप के माप में एक कप से थोड़ा सा कम डालेंगे फ्रेश दही। अब हम इसका ढक्कन बंद करेंगे और इसको पीस के ना इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो पोहा, दही और आटा को जो है ना हमने पीस के एक बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे, चार डालेंगे बारीक कटे हुए हरी मिर्च और डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। आप चाहे ना तो आप यहाँ पर थोड़ा सा कुटे हुए काली मिर्च और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हो। अब हम नमक, प्याज और हरी मिर्च को जो है ना इस मिक्सर के साथ फिर से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमें फेंटते हुए मिक्स करना है फ्रेंड। इसे हम जितना अच्छे से फेंटेंगे ना हमारा जो पकौड़ा है उतना ही फुला फुला और जालीदार बनेगा। तो ये देखिए इसे हमें फेंटते हुए लगभग चार मिनट हुआ है और देख सकते हो बैटर हमारा कितना ज़्यादा हल्का हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। तो बेकिंग पाउडर नहीं डालना है फ्रेंड, बेकिंग सोडा डालना है। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा इनो भी डाल सकते हो। तो एक छोटा सा चम्मच में हमने एक चौथाई चम्मच के करीब बेकिंग सोडा डाले हैं। अब हम बेकिंग सोडा के साथ फिर से इस मिक्सर को अच्छे से फेंटते हुए मिक्स कर लेंगे। तो बेकिंग सोडा अच्छे से मिक्सर के साथ मिक्स हो गया। तो अब हम इसमें से थोड़ा सा बैटर हाथ में लेंगे।
इसके बाद इसे जो है ना हम गर्मा गर्म तेल में इस तरह से छोटा छोटा बोड़ा के जैसा डाल देंगे। तो इसका जो साइज़ है ना फ्रेंड, आप जितना हो सके उतना आप छोटा ही बनाइएगा, क्योंकि ये फ्राई होने के बाद इसका साइज़ जो है ना डबल हो जाता है। तो जितना तेल में बोड़ा लेगा उतना बोड़ा को हम बना लेंगे। बनाने के बाद जो है ना इसे हम एक साइड मीडियम फ्लेम में दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएगा, इसके बाद देखिएगा ये जो है ना फूल के अपने आप ऊपर हो जाएगा। इसके बाद दूसरे साइड इसे पलट के दूसरे साइड भी दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो दोनों साइड से हमारा पकौड़ा अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे तेल से निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से जो है ना हमने सारे पकौड़े को फ्राई करके तैयार कर लिए हैं फ्रेंड। मेरी इस तरीके से ना एक बार आप इस पोहे को पकौड़े को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बन के तैयार होता है। आप इसे गर्मा गर्म चाय, टमाटर केचप या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। तो ये पोहे से बने हुए पकौड़े की रेसिपी अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरह की टेस्टी टेस्टी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। फ़िलहाल के लिए बाय बाय।